Hello everyone, welcome back to video. So हम लोग इस वीडियो में बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक ऊपर बात करेंगे। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि इंडिया में सी एस एंड ए आई जैसे कोर्सेज करते हैं, बट वो बैचलर डिग्री के बाद कंप्लीट करते हैं। ओके, सो बहुत सारे लोग के अंदर ये सवाल होगा क्या हम लोग उसको ट्वेल्थ के बाद कैसे परस्यू कर सकते हैं, ये सारे स्किल्स को कैसे सीख सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि आज के टेक इंडस्ट्रीज में अगर आपके पास स्पेशलाइजेशन है और वो भी खासकर सी एस एंड ए आई जैसे स्पेशलाइजेशन है, तो डेफिनेटली आज के टेक इंडस्ट्रीज में, आज के कॉम्पिटिशन में काफ़ी अच्छे से आप बहुत ही अच्छा प्लेसमेंट ग्रैब कर सकते हो। ओके, सो क्वेश्चन पहला ये है कि अगर डिग्री विदाउट स्पेशलाइजेशन है, जैसे कि सी एस एंड केवल कंप्यूटर साइंस है और ए आई स्पेशलाइजेशन नहीं है, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं आप लैग करोगे। ओके, तो बहुत सारे लोगों को ये डाउट है कि हम लोग ये ऐसे कोर्सेज या फिर ऐसे डिग्री कहाँ से हम लोग ग्रैब कर सकते हैं, कहाँ से ये सारे स्किल सीख सकते हैं। Okay, so let me introduce Newton School of Technology, जहां पर आपको सी एस एंड ए आई जैसे बैचलर डिग्री को इंट्रोड्यूस किया गया है, जहां पर आप ये सारे स्किल सीख सकते हो। ओके, आप ट्वेल्थ के बाद ही इसमें एडमिशन लेके इसमें ये सी एस एंड ए आई जैसे और टेक्नोलॉजीज को कॉप अप करते हुए आपको ये डिग्री लॉन्च किया गया है, जो कि आप सीख सकते हो ट्वेल्थ के बाद इसमें एडमिशन लेके। ओके, तो सारा कुछ कंप्लीट हम लोग डिस्कशन करेंगे इस कॉलेज के बारे में। ओके, इस ब्रांच के बारे में, आपके प्लेसमेंट के बारे में, एवरीथिंग। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। सो स्टार्ट करते हैं हम लोग वन बाई वन। तो पहले हम लोग बात करते हैं कैंपस। ठीक है, तो कैंपस की बात करते हैं, आपको पच्चीस एकड़ का कैंपस मिल जाएगा और इसमें आपको सारे फैसिलिटीज, सारे स्पोर्ट फैसिलिटीज भी मिल जाएंगे। ओके, सो काफ़ी एक अच्छा डिसेंट आपको कैंपस दिख जाएगा। ओके, अब बात करते हैं हम लोग कि इसकी प्लेसमेंट। ओके, क्योंकि किसी भी कॉलेज में अगर आप एडमिशन ले रहे हो तो डेफिनेटली अगर कैंपस है और प्लेसमेंट नहीं है, बहुत ज़्यादा वर्थ it नहीं है। ओके, तो अगर प्लेसमेंट की बात करें तो इस कॉलेज में आपको ट्वेल्व एल पी ए के एवरेज प्लेसमेंट मिल जाएगा as claimed by Newton School of Technology. Okay, आपके इसके वेबसाइट पे मिल जाएगा आपको सिक्सटी फोर एल पी ए का, जो कि पैकेज आपको एक एलुमनाई को मिला हुआ है जो कि गूगल में अभी वर्क कर रहे हैं। आपको बात करें कितने नंबर ऑफ कंपनीज आपके इस कॉलेज में विजिट करते हैं, तो फिफ्टीन हंड्रेड प्लस कंपनी आपको इस कॉलेज में विजिट करते हैं। ओके, इनफैक्ट विजिट कर चुके हैं आपके। uh, अगर बात करें कितने एलुमनाइज, कितने स्टूडेंट्स प्लेस हो चुके हैं ऑलरेडी, तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का नंबर क्रॉस हो चुका है, जो कि इस कॉलेज से लोग पास आउट हो चुके हैं और उनको प्लेस्ड हो चुके हैं। ओके, अगर बात करें एग्जांपल कौन कौन सी कंपनी विजिट करती है, तो आपके सारे जितने भी टेक इंडस्ट्रीज़ के काफ़ी अच्छे अच्छी कंपनी जैसे गूगल, अमेजॉन, जोमेटो, स्विगी जैसे कंपनी आपको इस कॉलेज में विजिट कर रही होंगे। ओके, जिससे डेफिनेटली आपके प्लेसमेंट काफ़ी अच्छे से हो रहे होंगे। अब बात करते हैं इसकी एक इम्पॉर्टेंट और बहुत ही की फैक्टर है, जैसे बहुत सारे कॉलेज में आपने देखा होगा कि जैसे इंटर्नशिप तो मिलते हैं लेकिन मैंडेटरी नहीं होते। इनफैक्ट बहुत सारे कॉलेज में आपके ये अपॉर्चुनिटी भी नहीं मिल पाता है, क्योंकि बहुत सारे लाइक कॉलेज में कंपनी भी विजिट नहीं करती हैं। तो डेफिनेटली इस कॉलेज की बात करते हैं, यहाँ पर आपको सिक्स मंथ का पेड इंटर्नशिप मिलेगा। ये मैंडेटरी है, ठीक है, आपको करना ही पड़ेगा और ये आप सेकेंड ईयर से ही स्टार्ट कर सकते हो। ठीक है, इसमें खास बात क्या है कि आपको डिग्री तो मिलेगा C S plus A I degree, जो कि स्पेशलाइजेशन डिग्री है ए आई, और इसमें आपको स्टार्टअप के लिए फंडिंग भी मिलेगा वन करोड़ का। ठीक है, मतलब कि आप अपने स्टार्टअप के आइडिया अपने प्रोफेसर से, जो कि आपके एम I T, Duke और आई I T जैसे टॉप इंस्टीट्यूट से होंगे, उनके साथ डिस्कस करके आप अपने फंड, आप अपने स्टार्टअप को भी आगे लेके जा सकते हो। ओके, यहाँ पर आपको इंटरनेशनल ट्रिप भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ओके, सो अब बात करते हैं हम लोग आपके इस कॉलेज में आप कैसे एडमिशन ले सकते हो। ओके, तो इससे पहले मैं आपको बताता हूँ NSAT एग्जाम के बारे में और इसके स्कॉलरशिप, ठीक है, क्योंकि अगर आप इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो डेफिनेटली आपको NSAT के बारे में पता होना चाहिए। ओके, तो हम लोग पूरा डिस्कस करेंगे NSAT एग्जाम, इसके पैटर्न, बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, स्कॉलरशिप, तो कंप्लीट डिस्कशन करेंगे। Okay, so let me introduce one by one. तो पहले हम लोग बात करते हैं NSAT एग्जाम के पैटर्न। ओके, सो इसमें आपको तीन सेक्शन होगा। पहला क्या होगा, इंग्लिश एंड कंप्रहेंशन, दूसरा लॉजिकल रीजनिंग और तीसरा आपका मैथमेटिक्स होगा। तीनों का डिफिकल्टी लेवल आपको दिख जाएगा easy to moderate. Okay, easy to moderate, और तीनों का सेक्शन जो भी आपका मार्क्स होगा टोटल सिक्सटी सिक्सटी का मार्क्स। टोटल बात करें तो आपको वन एटी मार्क्स का आपका पेपर होगा। ओके, तो ये रहा एग्जाम पैटर्न। अब बात करते हैं हम लोग कि बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है, ठीक है, क्या आपके पास बेसिक रिक्वायरमेंट होना चाहिए ताकि आप ये NSAT एग्जाम को आप दे पाओ, ठीक है। तो पहला चीज़ आपको कंफर्म करता हूँ कि जो NSAT एग्जाम होगा वो आपके न्यूटन स्कूल के पोर्टल पे ही होगा, ठीक है, उसके वेबसाइट पे आपको उसके पोर्टल पे ही आपको एग्जाम को देना है। अब इसमें आपको लाइक बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है कि आपके पास एक फंक्शनल वेबकैम होना चाहिए, फंक्शनल माइक्रोफोन माइक्रोफोन होना चाहिए और पीसी विथ विंडोज सेवन और लेटर, ठीक है। अगर ये सारी चीज़ें हैं तो आप डेफिनेटली आराम से NSAT एग्जाम को दे सकते हो। ओके, आप अपने कंफर्ट जोन में इस एग्जाम को दे सकते हो। अब बात करते हैं हम लोग कि एलिजिबिलिटी क्या है। तो एलिजिबिलिटी यहाँ पर आपको ट्वेंटी ट्वेंटी वन और ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के जितने भी पास आउट हैं ट्वेल्थ के, और इसमें मिनिमम फिफ्टी परसेंट और हायर अगर आपके हैं तो डेफिनेटली आप इसके लिए एलिजिबल हो। आप NSAT एग्जाम के लिए रजिस्टर कर सकते हो और इसका एग्जाम देके डेफिनेटली आप एडमिशन ले सकते हो। ओके, और यहाँ पर एक और चीज़ आपको इंपॉर्टेंट बताता हूँ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो भी लोग एडमिशन लेते हैं उनको मैकबुक भी प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है, मैकबुक भी प्रोवाइड किया जाता है जितने भी लोग एडमिशन लेते हैं, ताकि वो जो भी आप अपने स्किल को सीख रहे हो, कंप्यूटर साइंस एंड ए आई जैसे आप टेक इंडस्ट्रीज में आप प्लेसमेंट लेने वाले हो, तो डेफिनेटली वो सारे स्किल्स आपको आने चाहिए, उसके लिए आपको मैकबुक भी प्रोवाइड किया जाता है। ओके, अब बात करते हैं हम लोग स्कॉलरशिप, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको दो टाइप के स्कॉलरशिप मिल जाएंगे। पहला क्या है, यंग वीमेन लीडरशिप, ठीक है, स्कॉलरशिप, और दूसरा क्या है, मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप। तो ये जो आपका पहला वाला है, इसमें आपको एलिजिबिलिटी की बात करें तो आपके लिए पहला तो आपके लीडरशिप स्किल होना चाहिए, multiple levels like international, national, state level sports club में अगर आपके लीडरशिप है तो डेफिनेटली आपको मिल सकता है up to twenty percent on tuition fee. Okay, अब बात करते हैं मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप में, तो इसमें आपको बेस्ड ऑन NSAT एग्जाम और इंटरव्यू रिजल्ट के बेसिस पे आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप मिल रहा होगा, up to hundred percent scholarship आप अवेल कर सकते हो। ओके, सो आपको क्या करना है, आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक शेयर कर दिया, वहां जाकर आप इसको रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। आपको एक अगस्त तक रजिस्ट्रेशन करना है, लास्ट डेट है, और दो अगस्त को आपका एग्जाम है, तो डेफिनेटली आप जाकर रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और इस एग्जाम को देकर आप इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। अगर कोई डाउट होता है नीचे कॉमेंट करो, I will reply there. Okay, so thank you so much.